हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। आप सभी का स्वागत है फिर से हमारे चैनल knowledge bhai ji पर। मैं हूं आपका दोस्त AMIT KUMAR, लेकर आया हूं आपके लिए एक और न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो लॉ से संबंधित। आज की हमारी वीडियो जो है वो संबंधित है AIBE से संबंधित इन्फॉर्मेशन से। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहता हूं कि आप सभी का जो एग्ज़ाम है AIBE का काफ़ी अच्छा गया होगा। तो आज की वीडियो का विषय क्या है कि बहुत से स्टूडेंट्स के मन में यह प्रश्न है कि मेरा एआई, मेरा बायोमेट्रिक जो है वो अटेंडेंस नहीं हो पाई है, क्या इस कारण से क्या मेरा रिज़ल्ट है जो वो डिले हो सकता है या मेरा रिज़ल्ट नहीं आएगा। तो ऐसा कुछ नहीं है। ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑलरेडी मेंशन कर दिया गया है कि जिनकी बायोमेट्रिक नहीं हो पाई थी किसी भी कारण से, वो एग्ज़ाम रूम के अंदर जो भी अटेंडेंस हुई है उसके अनुसार उनकी अटेंडेंस लगा दी जाएगी और उनका रिज़ल्ट जो है वो नहीं रोका जाएगा। साथ ही दूसरा प्रश्न ये है कि आंसर की ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर दी गई थी, लेकिन अभी वो ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं है। इसका क्या कारण है? इसका कारण ये है कि उस आंसर की में किसी भी प्रकार की गलती होने के कारण उसे उस आंसर की को वहाँ से हटा दिया गया है। जल्दी ही एक ही दिन के अंतर्गत शायद दोबारा से आंसर की जो है वो अपलोड कर दी जाएगी। आप वहां से चेक कर सकते हैं कि आपने कौन से प्रश्न का जवाब बिल्कुल सही दिया है। तो आज की वीडियो में इतनी ही इन्फॉर्मेशन थी। जैसे ही कोई न्यू अपडेट आएगा हम फिर से हाजिर होंगे आप सभी के समक्ष। तो जुड़े रहिए हम AMIT KUMAR knowledge bhai ji के साथ।